लगता है पैपा जॉच को थोड़ा ज्यादा ही परेशान कर रही है पैपा, तुम जॉच को परेशान कर रही हो यह सच नहीं है मम्मी, मैं उसे बॉल पकड़ना सिखा रही थी मैं खेल जानती हूं, जिससे जॉच सीखेगा गेंट कैसे पकड़नी है इसे कहते हैं पिगी इन द मिदल पेपा तुम बॉल लो और वहाँ पर खड़ी हो जाओ और जॉज तुम वहाँ पर खड़े हो जाओ बढ़िया तुम्हें बॉल एक दूसरे की तरफ फेकनी है और मुझे कोशिश करके पकड़ना है मैं हूँ पिगी इन द मिदल पकड़ो जॉज ओ छूट गई जॉज ने बॉल पकड़ ली चापाज जॉज अब तुम पैपा की तरफ बॉल फेको फिर कोशिश करो कोशिश करो जॉज ममी के उपर से बॉल नहीं पहन पा रहा है रहने दो जॉज बॉल मुझे दे दो क्या बात है जॉज मैं भी ऐसा कर सकती हूँ पैपा जॉज की निकल करना चाहती है लेकिन वो बहुत बड़ी है और पंस जाती है बॉल मेरे पास है पैपा अब पिगी बनने के तुम्हारी बारी है जॉज पकड़ो यार्ट अब तुम बनने की जॉज पक्रो बहर को पक्रो जॉज पक्रो जॉज पक्रो जॉज पक्रो जॉज बॉल यहां है जॉज लगता है डाड़ी पिग ने कुछ ज्यादा ही कसरत कर ली है अब तुम यहां क्यों आई पैपा ने तुम्हें बताया ना यहां और ब्रेड नहीं है ममी हमारे पास स्ट्रॉबरी केख है थीक है अगर केक बच किया तो तुम उन्हें खिला सकती हो ममी पिग का घरका बनाया स्ट्रॉबरी केख सबको पसंद आया एक मक्षी मुझे मक्षे चिर है चिडने की क्या बात है ममी पिग ये सिर्फ एक मक्षी ही तो calculation मक्षी बिल्कुल हिलना मत ममी पिक यह उड़ जाएगी देखा तुमने तुम्हे कहा था बस हिलना मत अरे चली जाओ बचाओ वोई इसे भगाओ भगाओ इसे उम्मीदे मक्खी डारी को काटेगी नहीं दूर हटो छोटी से मक्खी नहीं डारी मक्खी से बहुत ज्यादा तेज इसके पहले कि मक्खी वापस आजाए हमें केक खा लेना चाहिए और नहीं हम बत्तकों के लिए बचाना तो भोले गए मेरे ख्याल से वो चली गई है आपनी कहा तो था कि आप दौड़ेंगे और कसरत करेंगे डाडी पिक लेकिन यकीन नहीं होता कि ऐसा किया अच्छा हुआ मैंने अपना स्ट्रॉबरी केक किसी तरह से बचा लिया रुकिए डैरी हमने बचा हुआ कि एक बत्तकों को खिलाने का वादा किया है ओ तुम्हारी किसमत बहुत अच्छी है चलो डैरी को शुक्रिया कहो तुम्हारा स्वागत है हो हो गहल जाने का समय हो गया बत्कों को गुझबाय कहो बाई बाई बत्तक तुमसे फिर मिलेंगे नाश्ता तैयार है पेपा के चेहरे पर लाल दाने निकलाए है मामी मुझे ठीक नहीं लग रहा मेरी प्यारी पेपा तुम बिमार लग रही हो चिंता मत करो मैं डॉक्टर ब्राउन बियर को बुलाता हूँ दॉक्र को चेहरे पर लाल दाने निकलाए है पेपा को आराम करने दो मैं थोड़ी देर में वहां पर पोहच ताहूं पेपा को चेक करने डॉक्टर ब्राउन बेर आए है हेलो बेटा पेपा कैसी तब्यत है तुम्हारी मुझे ठीक नहीं लग रहा अपनी जबान जरा बाहर निकालो डरने की कोई जरूरत नहीं पेपा को तो सिर्फ रैशेज आये हैं मुझे दवाई की जरूरत है रैशेज जल्दी ठीक हो जाएंगे पर अगर तुम चाहती हो तो मैं तुम्हें थोड़ी दवाई देता हूं हाँ दीजिये ना इसका स्वाध शायंध ही तुम्हें पसंद पेपा को आराम करना चाहिए उसकी तबियत के बारे में मैं बाद मैं फोन करके पूछूंगा पेपा को लोग मिलने आ सकते हैं हां हां जरूर आ सकते हैं ये रैशेस फैलेंगी नहीं गुडबाई बाई बाई डॉक्टर ब्राउन बेर मामी क्या मैं उठ सकती हूं पेपा की बेस्ट फ्रेंड है मैं उसकी ममी को फोन करती हूं मैं हेलो मिसस पेग पेपा सुजी से बात करना जाती है हेलो सुजी हेलो पेपा मेरी तबियत ठीक नहीं है एक्सक्यूज मी मुझे बहुत काम करना है हेलो हां ऐसा करो वैसा करो जैसा चाहे वैसा करो गुडबाई पेपा को ममी पिक बन कर मजा आ रहा है लेकिन जॉर्च बोर हो रहा है माप करना डैडी पेग बस पूरा होने वाला है लो हो गया चलो डैडी पेग यह आपके काम का समय है गुडबाई मामी पिक और डाडी पिक गुडबाई डाड़ी पिग गार्डन में खुदाई कर रहे हैं एलो जॉर्ज मैं पेपा नहीं हूँ मैं ममी पिग हूँ और ये डाड़ी पिग है डाड़ी पिग यहां कुछ काम करने आये हैं आप बहुत अच्छे हैं डाड़ी पिग थोड़ा ध्यान रखना ये बहुत गहरा अपने अच्छे कपड़े पहन कर खुदाई नहीं कर रहे हैं डाड़ी पिग मैं भी खुदाई करना चाहती हूँ सब के लिए आइस क्रीम आइस क्रीम पेपा जोच तुम्हें खाने से पहले ये गंदे कपड़े उतार देने चाहिए मैं हूँ ममी पेग और ये है डाड़ी पेग तुम्हें यकीन है तो तो पेपा और जोच कहा हैं हम नहीं जानते ये दुख की बात है क्योंकि मैं उनकी मन पसंद आइस क्रीम यहां लाए हूँ अगर वो यहां नहीं है तो हम यहां है पेपा जोच तुम यहां हो हां ममी हम आपर डाड़ी बनकर खेल रहे थे तुमने सच में हमें बुद्धू बनाया हाँ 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 डाड़ी क्या हम जाकर ममी के पास कंप्यूटर पर बैठ जाए हाँ लेकिन तुम उन्हें परेशान नहीं करोगे उन्हें बहुत सा ज़रूरी काम करना है शुक्रिया डाड़ी और अभी ममी पिक को आज बहुत सा ज़रूरी काम करना है अगा तर जोर्च में आपके गौध में बैठकर आपका काम देख सकते हैं अगर तुम चुपचा बैठो तो अागर से इससे सदोल को ममी को कंप्यूटर पर काम करते देखना पसंद है ममी क्या हम कम्प्यूटर पर हैपी मिस्स चिकन खेल सकते हैं हम हैपी मिस्स चिकन बाद में खेल सकते हैं लेकिन अभी मुझे काम करना है ममी क्या हम आपके मदद करें नहीं पैपा तुम्हें कम्प्यूटर नहीं छूना चाहिए और जॉर्ज, तुम्हें भी कम्प्यूटर नहीं चुना चाहिए हाँ जॉर्ज, तुम्हें ये नहीं करना चाहिए पेपा, रुको माफ करना ममी, मैं सिर्फ जॉर्ज को बता रहे थे क्या नहीं करना चाहिए ओ दिया, कम्प्यूटर तो ये सब नहीं करता है डाडी पेग डाडी पेग क्या बात है ममी पेग डाडी पेग आप कंप्यूटर ठीक कर सकते हैं जब तक आप कंप्यूटर ठीक करेंगे मैं लंच बना दूंगी ठीक है ममी पेग लेकिन मैं इन सब के बारे में ज्यादा नहीं जानता ओ शुक्रिया डाडी पेग डाडी मुझे लगता है कि मैं इसे सिर्फ बंद करके फिर से शुरू कर दूँ डाड़ी पिग ने कंप्यूटर ठीक कर दिया हुले डाड़ी शरार्ती गंद डाड़ी जरा ये सब कच्रा तो देखिये अकबार वो मेरे है चोकलेट वो मेरे है मिस्टर डाइनसौर डाइनसौर गोमने जाने से पहले हमें गाड़ी साफ करनी चाहिए ओ सही कह रही हो मामे पिग मामी क्या हम आपकी मदद कर सकते हैं हां अगर तुम्हें करनी हो तो दुले डाड़ी पिग गाड़ी धोने के लिए साबन वाला गुनगुना पानी लाए डाड़ी पिग चद धो रही है ममी पिग बॉनट धो रही है पैपा दरवाजे धो रही है जॉज को खिड़किया धोनी है पर वो बहुत चोटा है बेचारा जॉज मैं तुम्हारी मदद करती हूँ ओहो जॉज ने अपना स्पंज मिट्टी के गड़े में गिरा दिया जॉज तुम गाड़ी को दुबारा गंदा कर रहे हो मैं मिट्टी को दो देती हूँ पैपा वो पानी गंदा है अफो पैपा ने गंदा पानी पूरी गाड़ी के उपर फैंक दिया कोई बात नहीं हम बगीचे के पाइप से उसे धो देते हैं हाँ हाँ क्या मैं पाइप पकड़ सकती हूँ पैपा ने पाइप पकड़ी और डाड़ी पिग्न पानी शुरू कर दिया पानी काहा है वाँ पैपा रुको सॉरी ममी आइस्क्रीम आइस्क्रीम मिस रबिट आइस्क्रीम लाई है आइस क्रीम गर्मी के दिनों में मिस राबिट आइस क्रीम बेचती है मामी डैरी क्या जोज और में आइस क्रीम कह सकते है अच्छा ठीक है वैसे भी आज बहुत ज्यादा गर्मी है क्या मुझे भी आइस क्रीम मिलेगी सबको आइस क्रीम पसंद है हेलो मामे पिक, पेपा और जॉज, हेलो मिस राबिट, आपको कौन से आइसक्रीम चाहिए, क्या मुझे कौन मिल सकता है प्लीज, हाँ जरूर मिल सकता है पेपा, तैंक यू, मेरे लिए और डाडी पिक के लिए भी वही देना प्लीज, और छोटी मिस्टर जॉज को क्या चाह कार में एक कैंडी है, ये लो, टाइनिसार, जोज, पिगलने से पहले अपनी आइस कैंडी खतम करो, टाइनिसार, जोज को डानसौर की आइस कैंडी इतनी पसंद है कि वो उसे खतम नहीं करना चाहता, थैंक यू, मिस्स राबिट, सब मज़े करो, जोज, मुझे लगता है तो मैं अपनी आइस कैंडी खतम करनी चाहिए पिगलने और जमीन पर गिरने से पहले, जोज की डानसौर आइस कैंडी पिगल कर जमीन पर गिर गई, कोई बात नहीं जोज, तुम डाडी के आइस क्रीम में से खा सकते हो, वो बुरा नहीं मानेंगी, इतनी ज्यादा गर्मी है कि डाडी पिक सो गए, डाजी पिक को गर्मी लग रही है, चलो उन्हों ठंडा करने के लिए पर पानी डालते, अच्छा एडिया है पैपा, क्या हुआ, आप गर्मी से पूरे लाल हो गए थे, इसलिए हमने आप पर पानी डाला, अच्छा, थैंक यू पैपा, पानी के चलो जोर जूते पहनो, तौनी ठंडा है, यह बहुत या च्छार गर्म है, अब और कितना छिड़कोगी, वी! डाडी, मुझे बीच पर आना बहुट पसंद है. पैपा और जॉज को बीच बहुत पसंद है. सभी को बीच बहुत पसंद है. पैपा, जॉज, क्या तुम इन चीजों के साथ रेट में खेलना चाहोगे? हाँ ममी, खेलेंगे! डाडी, डाडी, क्या हम आपको रेट में चुपा सकते हैं? अब अभी? लीज, डाडी! ओ, चलो, ठीक है. येए! पैपा और जॉज, डाडी पिक को रेट में चुपा रही हैं. अराम से. हो गया. अब आप नहीं निकल पाओगे. मेरा सर थोड़ा गर्म हो रहा है. क्या मुझे स्ट्रॉ हेट मिलेगी? ठीक है. पहले प्लीज बोलिये. प्लीज, मुझे स्ट्रॉ हेट मिलेगी. हाँ, जरूर मिलेगी, डाडी. अब ठीक है. अब मुझे थोड़े नीन दा रही है. जोज, चलो रेट का महल बनाते हैं. पेपा और जोज रेट के महल बना रहे हैं. जोज, पहले रेट को बाल्टी में डालते हैं. ऐसे. फिर बाल्टी को उल्टा करते हैं और ऐसे करते हैं. फिर बाल्टी को उठाते हैं. देखो, बन गया. एक रेट का महल. बन गया. और एक रेट का महल. पेपा, जोज, घर जाना है. अपना सारा सामान लेकर आओ. चलो, देखें कि हम कुछ भूले तो नहीं. ममी पिग ने पेपा को तयार किया है और डैडी पिग पेपा की प्रैक्टिस में मदद कर रहे हैं. तो बताओ पेपा, तुम्हें क्या बोलना है? मैं हूँ लिचल रेड राइडिंग हो. बहुत अच्छे. उसके बाद मैं अपनी दादी से मिलने जा रही हूँ. मैं दादी से मिलने जा रही हूँ. शाबश, पेपा. डैनी डॉग बनेगा बड़ा भेडिया. दादा डॉग और ममी डॉग प्रैक्टिस में उसकी मदद कर रहे हैं. मैं हूँ बड़ा भेडिया. बोलने के बाद हसना नहीं, डैनी. तुम्हें डरावना लगना चाहिए. देखो मैं कैसे करता हूँ. मैं हूँ एक बड़ा पुरा भेडिया. और मैं तुम सबको खाजाओंगा. देखा? सचमुष बहुत डरावना था. पेड्रपोनी शिकारी बनने वाला है. वो पेपा को उस भेडिये से बचाएगा. मैं एक शिकारी हूँ और पेड्रो थोड़ा शर्मीला है. तुम कहना मैं तुम्हें भगा देने वाला हूँ बड़े बुरे भेडिये. मैं तुम्हें भगा दूँगा बुरे भेडिये. शाबाश पेड्रो. रिबेका रैबिट दादी बनने वाली है. मैं क्या बोलू ममी? देखते हैं, नाटक के शुरवात में बड़ा बुरा भेडिया तुम्हें अलमारी में बन कर देगा. नाटक के अंत में तुम्हें शिकारी बचा लेगा और तुम कहोगी थैंक यू. कहो थैंक यू. थैंक यू. बहुत अच्छे, रिबेका. स्कूल में नाटक देखने सभी आये हैं. आप सभी का स्वागत है. हम पेश कर रहे हैं, दे लिटल रेज राइडिंग होड. तो पहले मिलते हैं हमारे कलाकारों से. प्लीज, प्लीज, कलाकारों की फोटो लेना मना है. ऐसा मत कीजिए. ये सारे चीजे कई साल पहले रानी इस्तमाल करती थी. ये है रानी की खास कुरसी. उसे सिंघासन कहते हैं. बहुत सुंदर है. ये है रानी की ड्रेस. कितनी प्यारी है. देखो पैपा, ये है रानी का सोने का मुकुट. वाव! बहुत सुंदर है. ममी, रानी का टीवी कहा है? पैपा, उस समय टीवी नहीं होते थी. टीवी नहीं थी? पर क्या उनके पास कंप्यूटर थे? नहीं, उस समय कंप्यूटर भी नहीं थे. वो तिन भर क्या करते थे? ममी, अगर मैं रानी होती, तो जितना चाहूं उतना केक खाती. पैपा खुद को रानी समझ रही है. याम्मी! क्या आपको कुछ और चाहिए, रानी पैपा? हाँ, और केक प्लीज. अभी ला कर देती हूं. चलो अभी सब लोग. आ रही हूं डैरी. टैरी, मैं हूं रानी पैपा. मुझसे बात करते हैं वक्त आपको जुकना होगा. ओ, मुझे प्लीज माफ कर दीजी रानी साहिबो. और वैसे आप क्या करते हैं? मैं आपका डैरी हूं. यह तो बड़ा मज़ेदार काम होगा. हां, बड़ा ही मज़ेदार काम है यह. और यह कॉनसा कमरा है? ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर का कमरा? जो आज, ये डाइनसौर का कमरा है डाइनिशा डाइनसौर कहा है? वो कही कमरे में ही है मुझे नहीं दिख रहा लगता है बहुत ही छोटा डाइनसौर है असल में पेपा, वो बहुत ही बड़ा है वाँ यह असली डाइनासोर की हट्डियां है जो आज मैने तुम्हे हिलते हुए देखा पहले से शिरू करो पकड लिया मैं चीद गई लेकिन लेकिन मैं रेडी नहीं थी रूल्स के हिलसाब से मैं जब चाहू हिल सकती हूँ है ना जोर्च अब चतुर लोम्री बनने की बारी क्लूई की है पेपा और जोर्च को बिना हिले रहना होगा पेपा मैंने तुम्हे हिलते हुए देखा फिर से शुरू करो यह गलत है तुमने बहुत देर तक देखा रूल्स के हिसाब से मैं जितनी देर चाहूं देख सकती हूँ दुबारा शुरू करो जोर्च जीत गया क्या हम कोई और खेल खेले हाँ पर वो बड़ो का गेम होगा तो ही मैं बताती हूँ मेरा फेवरिट गेम खेलते हैं वो बड़ो का ही खेल है जोर्च क्या तुम्हें पेपा की फेवरिट गेम पता है पेपा का फेवरेट गेम है मिट्टी के गड़ों में उपर नीचे कूदना जोर्ज, अगर तुम्हें गड़ों में कूदना है तो तुम्हें जूते पहनने होंगे ये लो, मैं तुम्हारे लिए भी जूते लाई हूँ, क्लोई मिट्टी के गड़ों में कूदने के लिए मैं बहुत बड़ी हूँ ओ, मैं भी जोर्ज को मिट्टी के गड़ों में कूदना बहुत पसंद है असल में पेपा को गड़ों में कूदना बहुत पसंद है पर उसे क्लोई को दिखाना है कि वो बच्ची नहीं रही मैं देख रहा हूँ कोई गड़ों में कूद रहा है ममी पिग और डाडी पिग को भी मिट्टी के गड़ों में कूदना बहुत पसंद है ये मज़ेदार दिख रहा है हाँ, वो तो है शायद ऐसा कोई रूल है जिसके मताबक भरी लड़्या भी मिट्टी के गड़ों में कूद सकती है हाँ, ये अच्छा रूल है हाँ च जो रेस लगाए च्ब रेस लगाए केपा और प्लोई को मिट्टी के गड़ों में कूदना बहुत पसंद है सबको मिट्टी के गड़ु में उपर नीचे खूदना पसंद है बड़ी लड़कियों को भी कितना शोर मचा रहे हो खतब हुआ अब हमें थड़ी शान्ती मिलेगी ये क्या है ये दात है ये कहाँ से आया पैपा, तुम्हें जाकर आएने में देखना चाहिए ये तो मेरा दात है ये कैसे घर गया फिक्र मत करो पैपा, ये दूत का दात है वो तो गिरते ही ह airports नया दात आजाएगा ना ममी हाँ, जरूर आएगा पैपा इसका ये मतलब है कि आज टूथ फैरी तुमसे मिलने आएगी टूथ फैरी? हाँ, टूथ फैरी अगर तुम अपना दांट तक ये के नीचे रखोगी तो टूथ फैरी आएगी टूथ फैरी तुम्हारा दांट लेकर जाएगी और उसकी जगह वो एक चमचमाता सिक्का रखेगी जब मैं बड़ी होंगी मैं टूथ फैरी बनूँगी और जब तुम बड़े हो जाओगी तो तुम क्या बनूगे जॉर्ज? ताइनसौर एक टाइनसौर? चल जी करो जॉर्ज, सोने का वक्त है नहीं तो हम टूथ फैरी को नहीं देख पाएंगे सोने से पहले पेपा और जॉर्ज अपने दांट ब्रश करते हैं पेपा, तुम क्या कर रही हो? मैं अपना दांट ब्रश कर रही हूं ताकि टूथ फैरी के लिए वो अच्छा और साफ हो पेपा जल्द से जल्द सोना चाहती है पेपा अपना टूटा हुआ दांट तक्ये के नीचे रखती है टूथ फैरी के लिए गुद नाइट पेपा और जॉर्ज गुद नाइट मामी, गुद नाइट डाड़ी गुद नाइट प्यारे बच्चों लेकिन पेपा के जूते कहीं नहीं मिले पेपा के जूते खो गए अब मेरे पास बहनने के लिए कोई जूते नहीं है बिचारी पेपा, तुम्हारी जूते पुराने हो गए थे हम नए जूते ले आएंगे क्या मेरे नए जूते लाल होंगे ममी बिल्कुल लाल होंगे George, मन नए लाल जोते लेने जा रही हूँ ममी पिग और पैपा मिस रैबिट्स की जूतों की दुकान में हैं हलो मिस रैबिट्स हलो ममी पिग हमें पैपा के लिए नए जूते खरीदने हैं, प्लीज लाल जूते जरूर हमारे पास तुम्हारे लिए कुछ प्यारे जूते हैं पैपा लाल जूते प्लीज बिलकुल लाल जूते वाव नए लाल जूते जॉर्च और डैडी पिग ड्राट्स खेल रहे हैं ओ शाबाज जॉर्च डाडी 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 मेरे नए जूते देखिए ये लाल है ओ हाँ ये लाल है मामी आपको अच्छे लगे मेरे नए जूते हाँ पैपा इनमें तुम बहुत स्मार्ट लग रही हो जॉर्च तुम्हें मेरे नए जूते अच्छे लगे प्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉप्रॉ यूत्ये पहना चाहती है पैपा क्या तुम पक्क आपने जूते नहीं उतारना चाहती मैं अपने नहीं जूते कभी नहीं उतारूंगी ममी ठीक है गुडनाईट पैपा और ज्वर्ज घूडनाईट ममी ढगी डाड़ी कुडनाईट मेरे cosmgirl पेपा ये बॉक्स सिर्फ तुम्हारे लिए है शुक्रिया ममी ये एक सीक्रिट बॉक्स है तुम्हारी सीक्रिट चीजे रखने के लिए मैं इसमें कौन सी चीज रख सकती हूं ममी वो तुम हुद ही सोचो पेपा ये तुम्हारा सीक्रिट बॉक्स है मैं जानते हूं मैं इसम आपको बताऊंगी, ना जोज को, ना डाड़ी को, ये एक सीक्रेट है, जोज, ये मेरा सीक्रेट बॉक्स है, ये खाली है, इसके अंदर रखने के लिए मुझे कुछ ढूनना है, जोज पेपा की मदद करना चाहता है, नहीं जोज, सिर्फ मुझे पताऊगा बॉक्स में क्या है, जब तक मैं पसंद करूँ, तुम बाहर इंतजार करो, पेपा ने बॉक्स में रखने के लिए कुछ सीक्रेट चीजें पसंद की है, अब मेरा सीक्रेट बॉक्स भरा है, जोज, तुमें इसके अंदर नहीं देखना चाहिए, जोज को जानना है कि पेपा के सीक्रेट जोज को लगता है कि पेपा ने बॉक्स में डाइनसौर को रखा है, जोज, तुम हमेशा हर चीज को डाइनसौर ही कहते हो, और मैं तुमें बता दू एक डाइनसौर इस बॉक्स में कभी भी नहीं बैच सकता, जोज पता नहीं लगा पा रहा है कि सीक्रेट बॉक्स में क्य यह बहुत अच्छा है इसके अंदर क्या है यह एक सीक्रिट है जोज ने पता लगाने की कोशिश की लेकिन नहीं बता पाया क्या मैं कोशिश करूं क्या तुमने मेरा चश्मा अंदर रखा है नहीं आपका चश्मा तो आपके सिर पर है अब अपना हाथ हिलाओ उपर और नीचे और अपनी जीब बाहर निकालो और अब अपनी आखे बंद करो और तेजी से घूमो सिर्फ तीन बार पैपा के नए इलाज ने भी काम नहीं किया जोर्ज को अभी भी हिच्किया आ रही है मैं जानती हूँ हिच्कियों का इलाज पिमार पिगी को एक शौक दिया जाना चाहिए जोर्ज मैं तुम्हें डराने वाली हूँ लेकिन तुम्हें याद रखना ये सिर्फ ए खेल है और इससे तुमारी हिच्किया बंद हो जाएंगी याद रखना ये सिर्फ डराने का खेल है पैपा तुम्हें जोर्ज की साथ ऐसे नहीं खेलना चाहिए ये बहुत छोटा है माप करना ममी मैं जोर्ज की हिच्किया रोकने के कोशिश कर रही थी जोर्ज की हिच्किया बंद हो गई डेड़ी पेक जूस के दो गिलास लेकर आते हैं जोर्ज इस तरह पियोगे तो फिर से हिच्किया लग जाएंगे मैं उतनी छोटी नहीं हो जितना जोर्ज मैं अपना जूस बहुत जल्दी पी सकती हूँ जोर्णी तरह जोर्णी तरह जोर्णी जूस्ट अभरताने जनी जोर्णी एफ ज़ग्णीज और्गाँ और ड़ी मुझे अपने साइकल में बैलंसर नहीं चाहिए तुम बिना बैलेंसर के चला पाओगी हाँ ठीक है पैपा इसे निकाल देते हैं डैटी पिक पैपा की साइकल में से बैलेंसर निकाल रहे हैं क्या तुम सच में बिना बैलेंसर के चला पाओगी हाँ मुझे नहीं लगता तुम चला पाओगी मैं चला सकती हूँ हाँ हाँ इसमें हसने जैसा क्या है बिना बैलेंसर के साइकल चलाना आसान नहीं होता मैं तु तुम तो कितनी देर से अपने आप चला रही हो। सच में तुम सच मुझ बहुत अच्छा चलाती हो सच में ओ मैं चला सकती हूँ देखो मुझे देखो मुझे मैं साइकल ठीक सा चला सकती हूँ जानी सूजी रिबेक्का देखो मैं बिना बैलंसर के साइकल चला सकती हूँ देखो मुझे देखो डाड़ी के पंकिन की तरफ रेस लगाएंगे पेपा मेरे पंकिन का ध्यान रखना अजीद चाहूंगी पैपा नहीं देख रही कि वो कहां जा रही है पैपा ने तो डाड़ी पेख के पंकिन की चटनी बना दी सॉरी मैंने आपका पंकिन तोड़ दिया डाड़ी पंकिन की चिंता मत करो जरूरी यह है कि तुम ठीक ठाक हो आगे से ध्यान रखना कि किस तरफ जा रही हो जोर्ज मुझे मदद चाहिए मैं चॉकलेट चिप कुकीज बना रही हूँ जरा बोल में से चक कर बताओ जोर्ज को कुकीज बनाने में ममी की मदद करना अच्छा लगता है लेकिन उसे पैपा के साथ खेरना ज्यादा अच्छा लगता है मैं एक नर्स बनना चाहती हूँ मैं डॉक्तर बनना चाहती हूँ लेकिन हमारा मरीज कौन बनेगा जोर्ज पैपा और सुजी को डॉक्टर डॉक्टर खेलना अच्छा लगता है और जोर्ज को भी पैपा जोर्ज की धड़कन सुनती है जोर्ज अब एक लंबी सास अंदर लो और फिर खासो मुझे लगता है तुम्हारा दिल थोड़ा धीला है मैं उस पर एक प्लास्टर लगाती हूँ मुह खुलो प्लीज सुजी जोर्ज का टेंपरेचर चेक करती है तुम्हें बहुत जादा बुखार है मेरे ख्याल से तुम्हें तीन साल तक आराम करना होगा डैडी बिग जोर्ज को देखने आये ओनढ़र जोर्ज को में था होगाल यह और के लिए गैसुर्ण पार ही दवाई नहीं क्यों फिर्टिया यहाल वो थक सकता है कुकी지 हाँ ये जॉज के लिए है ये उसकी दवाई है ताके ठीक हो जाए माफ करना डॉक्टर मेरी मदद कर सकती हो मेरा पेट दुख रहा है इसमें गुद्गुदी होती है मैं इसके गुड़गुड सुन सकती हूँ ओ डियर मुझे नहीं लगता इसमें से ऐसी आवाज आनी चाहिए जॉज भी बजाना चाहता है इसे ऐसे पकड़ो जॉज ये आवाज भी ठीक नहीं लगती है वाईलिन बजाना बहुत मुश्किल है पेपा लगता है तुम ये टिन ड्रम अच्छा बजा सकती हो शुक्रिया डाडी ये आवाज ठीक है पेपा को ड्रम बजाना अच्छा लगता है बहुत अच्छे इसकी आवाज बहुत अच्छी है ये डाडी पेग का पुराना अकॉडियन है मैं ये ममी पेग के लिए बजाता था जब हम पहली बार मिले थे ओ डाडी पेग मुझे ये धुन याद है जोर्ज भी अकॉडियन बजाना चाहता है तुम बजाओगे जोर्ज अकॉडियन काफी मुश्किल है जोर्ज ये अकॉडियन बजाना उतना ही मुश्किल है जितना की मेरा ड्रम ठीक है जोर्ज शाह जोर्ज अकॉडियन बजाने के लिए अभी थोड़ा चोटा है डाडी इस बॉक्स में और कॉन-कॉन से इंस्ट्रूमेंट्स है बस ये हॉर्म क्या मैं बजाओ तुमें इसे बहुत जोर्ज से बजाना होगा इसकी आवाज ठीक नहीं लगती ये बिल्कुल नहीं बचता मुझे लगता है मैं इसे बजा सकती हूँ इसकी आवाज सच में अच्छी नहीं है शायद इसके लिए कोई बड़ा और ताकतवर चाहिए मेरी तरह है ये आवाज भी अच्छी नहीं है डाड़ी पेपा और जोर्ज हॉल को सजा रही है हुआ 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 ह ममी क्या आप अंदर आना चाहोगी हाँ बिल्कुल आउंगी आखे बंद करो अपनी आखे बंद ही रखो ममी एक दू तीन अपनी आखे खोलो कितना प्यारा सप्राइज है ये चलो अब कैंडल्स बुजाओ और विश मांगो ममी ममी अपना गिफ्ट खोलो कैस करो इसमें क्या है मुझे नहीं पता तो खोलो और देखो ये तो बहुत ही खुबसूर अड्रेस है वाँ अब खुबसूरत हो ममी अब इससे पहन कर किसी अच्छी जगा पर जाना चाहिए ये क्या है दो टिकेट्स आज रात के फिल्म की चलो चलें तैंक यू ममी पिक को फिल्म देखना पसंद है मैं और दादी पिक बच्चों को घर पर समहल लेंगे कितना अच्छा बर्दी है लगता है मैं दुनिया की सबसे लखी ममी हूँ और खुबसूरत भी तुम इसे और उपर उच्छाल सकते हो ममे पिक जब अपना पैनकेक उच्छालोगी तब मुझे दिखाने का चांस तुमें मिलीगा डारी पिक सिर्व प्लीज यम्यम्य यह यह हुआ यह पैनकेक ममी पिक के लिए है हुरे अब भी हुने ज्यादा उच्छा नहीं उच्छा रही ममे पिक अगला पैनकेक आप कांई है डाडी पिक तो अब आफ ही कर के बताईए बहुत यामी है अब सब की नजर मुझ पर हो एक अच्छा पैंकेक बनाने का राज उसे हवा में उपर उच्छालना होता है एक, दो, और तेन पुद्दु डाड़ी ओ, मैंने कुछ ज्यादा ही उपर उच्छाल दिया अब क्या करें, ये तो आखरी पैंकेक था इसे नहीं चलाना बहुत यह असान है ओफो, डाड़ी पिग अपने पैंकेक तक नहीं पांच पा रहे अब फिक्र मत करो डाड़ी पिग, शायद उसे मैं निकाल सकती हूँ चलो उपर चले बच्चों ममी पिग क्या प्लान बना रही है तीन के गिंती होने पर हम सबको ऊपर नीचे कूदना है, ठीक है? एक, दो, तीन, कूदो यह सब कर क्या रहे है काम हो गया, अब डाड़ी पिकको उनका पैंकेक मिल गया डाड़ी के सिर पर पैंकेक है आपके पैंकेक पर सिरप डाड़ी पिक? ठीक है, टालू एक स्लीपी प्रिंसेस बहुत पहले की बात है एक महल में एक छोटी राजकुमारी रहती थी और उसे कहते थे स्लीपी प्रिंसेस डाड़ी, उसे ऐसा क्यों कहते थे? ये मैं बाद में बताऊंगा क्या स्लीपी प्रिंसेस बहुत सुन्दर थी? बहुत सुन्दर उसे अपने आपको आईने में देखना बहुत पसंद था ओ, मैं कितनी सुन्दर हूँ उस महल में और कौन-कौन रहता था? अब वहाँ अब उस महल में रहते थे एक चोटा सा प्रिंस क्वीन ममी और केंग डाड़ी बिल्कुल वह सभी साथ रहते थे या केंग डाड़ी का भी पेट बड़ा था? बिल्कुल नहीं वह तो हैंसम थे मेरी तरह और हाँ वहाँ पर एक ड्रागन भी था डाइनसौर डाइनसौर? अरे हाँ वह ड्रैगन नहीं था वह डाइनसौर था बाहर एक बड़ा बयांकर डाइनसौर था वह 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 ओहो शार शार बड़ा इतना भी भयानक नहीं था है ना, ॥ैबिपिग? सॉरी, चॉर्च नहीं वह डाइनसौर बहुत दयालू था वो सिर्व खास खाता था डाड़ी पेग ओपस, सॉरी, मैं भे डाइनासोर बन गया डाड़ी, प्रिंसेस को स्लीपी प्रिंसेस क्यों कहते थे वही तो बता रहा हूं वो क्या हुआ, शाम हो गई तारे और चान दिखने लगे और सब को बहुत मींद आने लगे मुझे लगता है, अंकल पेग हमेशा की तरह लंच खाने के बाद सो जाएंगे डाड़ी पेग, आपको अपने भाई के बारे में ऐसी बाते नहीं करनी चाहिए खास कर बच्चों के सामने पर सही तो है, अंकल पेग बहुत ज्यादा खाना खाते हैं और जोर-जोर से खराटे मार कर सो जाते हैं ये ऐसे पेपा, चोर्ज, मैंने जो कहा वो सब भूल जाओ चीक है डाड़ी पेपा और उसका परिवार अंकल पिग और अंटी पिग के घर पहुँच गए हैं हेलो अंटी पिग, हेलो अंकल पिग हेलो हेलो, कैसे है आप? वेलकुल ठेखो, तुम कैसे हो अंकल पिग डाड़ी पिग के भाई है क्लोई पिग पेपा और जॉज की बेहन है हेलो क्लोई हेलो पेपा, हेलो जॉज मुझे तुमें कुछ दिखाना है हमारे लिए रुखो ये है मेरा नया कटपितली यानि पपेट थियाटर मेरे टाडी ने मेरे लिए बनाया है वाँ मैंने दो पपेट पहले ही बनाया है इसका नाम है क्लोई हेलो, मैं हूँ क्लोई पेग और ये है मेरे डाडी अंकल पेग हेलो पेपा, मैं हूँ अंकल पेग क्लोई, क्या मैं और जॉज भी पपेट बना सकते हैं? क्लोई पपेट के आंखे पेंट कर रही है हाँ बनाओ मेरा नाम पेपा है जोर्ज तुम्हें कौन सा पपेट बनाना है डाइनसार क्या डाइनसार जोर्ज हर चीज के लिए डाइनसार ही कहता रहता है ठीक है डराऊना डाइनसार पपेट बनाते है क्लोई जॉर्ज के लिए डाइनसौर बना रही है इसे नुकीले दाज चाहिए ऐसे डराओ ना डाइनसौर दादा पेक तेज चलिए ना अच्छा लग रहा था जाएंगे बेटा जाएंगे हम बाद में तेज जाएंगे देखिये एक और बोट यह दादा डॉग वो डादी को दिन भर नदी पर घुमाने लेकर आएँ हैं कैसे ओ दैनी और दादा डॉग हो कैसे हो दादा पेग हलो डादी हलो पैपा दादा डॉग दादा पिक के बेस्ट फ्रेंड है मुझे यकिन नहीं हो रहा है कि तुम्हारी बोट अभी भी तैर रही है दादा डॉग वो तो तुम्हारी जितनी ही पुरानी है ये पुरानी बोर्ट तुम्हारी जंग लगी बालते से ज्यादा तेज चलती है दादा पिग ओ अच्छा तो चलो समुद्री डॉग रेस लगा कर देखते हैं हारने के लिए तयार हो जाओ पाने पिग आप दोनों छोटे बच्चों की तरह बरताव कर रहे हैं दादा डॉग ने मुझे पानी पिग कहा आपने पहले उन्हें समुद्री डॉग का दादा आपको सौरी बोलना चाहिए अगर उसने पहले सौरी बोला तो बोलूगा दादा, अपने दोस दादा पिक को सौरी बोलिये, वो आपके बेस फ्रेंड है ना? नहीं, वो पानी पिक है और मेरी बोट उसकी बोट से ज्यादा तेज है अच्छा तो ठीक है समुदरी डॉग, अगले बिच तक रेस लगाते हैं तो चलो तीन तक गिनते हैं एक, दो, तेर, तुमने बहुत जल्दी शुरू किया मुझे पकड़के दिखाओ पाने बेग, समुदरी डॉग, अगले बस इतना ही तेज भगा सकते हो तुम मुझे नहीं परपेर सकते हैं जीत कया ओ, ये क्या, दादा पिक की बोर्ट का पेट्रोल खत्म हो गया बहुत होशियारी की, कैप्टन दादा शाद मेने कुछ जाधा है तेज चला दी नहीं, जोर्ज, लिस्ट पर अगली चीज है, प्याज प्याज, अभी याद आया मामी ये रहे शाबाश एक, दो, तीन, चार, प्याज शाबाश, अपने लिस्ट की लगभग सारी चीज़े मिल गई लिस्ट की बस एक ही चीज बची है पॉधा, क्या ये लिस्ट में है? नहीं नहीं, जोर्ज, लिस्ट पर आखरी चीज फल है कोई बात नहीं जोर्ज, तुम फल चुन सकते हो फल कहां है? वह पर वहां सेब हैं, केले हैं, संत्रे हैं और एक बहुत बड़ा तर्बूज भी कौन से फल्ले जोर्ज, सेब संत्रे केले तर्बूज इस काउंटर पर सारी चीजों के पैसे चुकते करते हैं टमाटर, नूडल, प्यास, तर्बूज, चॉकलेट केक चॉकलेट केक? चॉकलेट केक? क्या ये लिस्ट में है? पैपा, क्या तुमने चोकलेट केक टॉली में रखा? नई मामी जॉज, क्या तुमने चॉकलेट केक टॉली में रखा? नई मैने भी तो नहीं रखा फिर किस ने रखा? मुझे लगा पुढ़िंग ये अच्छा होगा डैडी पेग शरारती डैडी सौरी लेकिन यह कितना यमी लग रहा है ना यमी तो लग रहा है हम मान लेते हैं कि वो लिस्ट में था छोप रखाइक हुराइ जादू इखिड़कियों को नीचे कर दो नीले बटन से क्या होता है डारी उझे नहीं पता, चलो देखते हैं कुछे यह नहीं कारी पसंद है क्या हम इसे रख सकते हैं नहीं, हम इसे नहीं रख सकते पैपा हमने बस यह आज के लिए ली है ओ ओ नहीं, लगता है बारिश होने वाली है तो मैं छट उपर कर देता हूँ तो कौन सा बटन कहा था उन्होंने मैं कितना बुद्ध हूँ यह रहा वो बटन नई कार ने डाडी पिक पर पानी उच्छाल दिया बुद्ध डाडी, वो गलत बटन है तो यह बटन रहेगा उप्स, यह तो नहीं है तो यह रहेगा डाडी पिक भूल गए हैं कि कौन से बटन से च्छत उपर होती है यह गाड़ी शायद मुझे पसंद नहीं करती हम लाल बटन दबा कर देखते हैं हुरे लेकिन बारेश अब रोक गई क्या फिर से च्छत नीचे कर दे क्यों नहीं लेकिन कौन से बटन था लाबाला हुरे दादा डॉग ने गाड़ी को ठीक कर दिया तुम्हारी गाड़ी ठीक हो गई हुरे थैंक यू दादा डॉग यह रहे तुम्हारे पैसे थैंक यू डाड़ी पिग गुड़ बाई गुड़ बाई बाई अच्छा हुआ, हमें अपनी कार वापस में लगई मुझे नई गारी अच्छी लगी, लेकिन अपनी गारी ज्यादा अच्छी लगती है और मुझे लगता है कि हमारी गारी भी हमें बहुत पसंद करती है, है ना? मामी, मामी, हम सब ने हंसो की तरह डांस किया पेपा ने बहुत अच्छा किया मैंने बहुत नजाकत से और सुन्दरता से डांस किया शाबाश मैं आपको दिखाऊं मैंने कैसे डांस किया पहले घर चलते हैं फिर तुम डाडी पिक को और जॉज को और मुझे दिखाना बाइ बाइ पेपा और ममी पे घर आ गए है डाड़ी जोर्ज मैं आपको दिखाऊंगी बैले कैसे करते हैं क्या वो मुश्किल है मेरे लिए तो बहुत आसान था पर आपके लिए जोर्ज और ममी के लिए तो बहुत मुश्किल होगा पहले हमेचा ये म्यूजिक गुट अब जोर्ज डाड़ी और ममी आप ऐसा कीजे जैसा मैं करती हूँ माड़िम गजेल ने मज़िदार शब्द बोले पर असल में सिर्व घुटनों को मोड़ना होता है और जॉब करना है पटी शित है डाड़ी आपको वो शब्द पता है क्योंकि मामी पिक और मैं बहले करते थे साफधानी से डाड़ी पिक हमें सबसे ज्यादा पसंद था पैटड़ूर मुझे शायर ठीक से याद नहीं रहा पुद्द डाड़ी पेग शायद हमें पैपा को ही बैले करते देखना चाहिए हाँ मैं उसमें सबसे अची हूँ मैं खुबसूरत हंस हूँ पैपा जोच क्या तुमने बगीचे से अपने सारे खिरोने लाए अच्छा है मिस्टर डाइनसौर सुरक्षित है टेड़ी मैंने टेड़ी को वहे पर छोड़ दिया वो गीला हो जाएगा तम उतरो पैपा टेड़ी पिक तुम्हारा टेड़ी ले आएंगे जल्दी करो टेड़ी पिक अभी बारिश होने वाली है मुझे तूफानों के भारे में सब पता है अभी तो बारिश आने में बहुत वक्त है मुझे लगा ही था बारिश होने में अभी बहुत वक्त है पेचारा टेड़ी पूरा भीग गया हाँ बेचारा टेड़ी चलो उसे सुखाते हैं पेचारा टेड़ी ये लो टेड़ी तुम सूख गये पर बेचारे डाड़ी का क्या मैं भी तो भी क्या हूँ ओ सॉरी डाड़ी पेग आपको भी सुखा देते हैं ये देखो डाड़ी पेग बलकुल सूख गये पारिश का पानी घर के अंदर आ रहा है फर्ष गीली हो रही है अरे बाबरी अब हम क्या करेंगे डाड़ी पेग शिंता की कोई बात नहीं डाड़ी पेग बूंदे इकठा करने के लिए बाल्टी का इस्तमाल कर रहे हैं शाबाज डाड़ी पेग बहुत ही आसान था यह क्या जल्दी पानी चमाकने कले कुछ और लेकर आओ बहुत अच्छे पेपा बहुत ही आसान था मामी मुझे बहुत डर लग रहा है टरो मत बच्चों कुछ नहीं होगा हर एक चमक और शोर के बीच गिंती करते हैं और ज्यादा गिंती करने से तुफान दूर चला जाएगा अब कौन है मैं हूं मामी पेग क्या तुम्हारे पास महमानों के लिए जगा है आपको सीक्रिट कोड बताना होगा उसके बाद ही आप अंदर आ सकती है अच्छा जी और वो सीक्रिट कोड क्या है मुझे आपके कान में बताना होगा सीक्रिट कोड है डाडी का बड़ा पेट ओ अच्छा सीक्रिट कोड बताएए डाडी का बड़ा पेट एंगे जवाब बड़ा पेट मुझे लगता है किसट्रिट कोड बहाती बखल कर ममी आपको अंदर आने से पहले जूते उतारने होंगे हाँ पैपा डाडी आप लग नार शकते हैं सिक्रेट कोड बताईे डाडी क्या मेरे लिए अलग सीक्रेट कोड हो सकता है नए तो ठीक है डाड़ी का बड़ा पेट जवाब अब अप अंदर आ सकते हैं डाड़ी अपने जूते उतारिये मुझे नहीं लगता मैं दरुआजे से अंदर आपाऊंगा क्यूंकि आपका पेट बहुत बड़ा है एक काम करते हैं डाड़ी पिग उपर से जा सकते हैं पेपा, जॉर्ज, ममी पिग और डाड़ी पिग सभी ट्री हाउस में हैं दादी मुझे ट्री हाउस बहुत पसंद है मुझे कभी बाहर नहीं आना अच्छी बात है पेपा क्या तुम्हें मेरे घर पर मुझे मिलने नहीं आना नहीं मुझे नहीं आना तो फिर कुकीज जो मैंने घर पे बनाई हैं वो हम दूनों ही खा लेते हैं कुकीज पेपा ने परियों की राजकमारी की ड्रेस पहनी है और जोज ने डानासौर की ड्रेस पहनी है यह पेपा के दोस्त कैंडी कैट, सुजी शीव, डानी टॉग, रबेका राबिट और पेडरो पोनी सुजी ने नर्स की ड्रेस पहनी है हेलो सुजी हेलो मिस्टर पेग मुझे खुशी है कि नर्स आ गई क्या तुम अभी अस्पताल से आई हो? मैं असली नर्स नहीं हूँ मैं तो फ्रेंशी टेस वाली नर्स हूँ हेलो बहुत अच्छे अरे वा, यह कौन आय है मैं हूँ पाइरेट मुझसे सब डरो मैं जादूगरनी हूँ मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ नए मैं एक जोकर हूँ बहुत अच्छे तुम क्या बनी हूरेबेकर रबिट मैं काजर हूँ बढ़िया अंदर आ जाओ एक फेरी प्रिंसेस और डाइनोसार तुम सब से मिलने के लिए रुके हैं कैसे हो दोसतो हेलो पेपा हेलो सुजी मैं हूँ राजकुमारी पैपा तुम्हें मुझसे जुकर बात करने चाहिए हेलो राजकुमारी मैं हू नुर्स सुजी मुझ खोलकर कहिये आँ नए मैं हूँ जोकर कुछ मज़ेतार करो रिबेका तुम गाजर की ड्रेस में क्यो हो मुझे गाजर पसंद है दाइनसार पापरी तरावना डाइनसार पेपा आइने में खुद को खुशी से देख रही है पीवार पर टंगे हुए आइने बताव सबसे सुन्दर कौन है तुम हो पेपा हलो पेपा हलो मैं परियो की राज कुमारी हूँ